बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is respiratory pharmacology. तो respiratory pharmacology के अंदर एस्थमा और सीओपीडी को ट्रीट करने के लिए कौन कौन सी ड्रग्स इस्तेमाल होती है, हम वो पढ़ रहे थे। तो इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू दोनों वीडियोस अपलोड हो चुके हैं इस चैनल के ऊपर, तो आप पहले उनको देख लीजिएगा क्योंकि ये पार्ट थ्री वीडियो है, सबसे लास्ट वीडियो है एस्थमा की। ठीक हो गया, या respiratory pharmacology की। तो हम बात कर रहे थे कॉर्टिकोस्टेरॉइड और दूसरा मास्ट सेल स्टेबलाइज़र। तो पहले हम बात करते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड। तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स आपको पता है कि इसमें ग्लूकोकॉर्टिकॉइड आ जाते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं। अब जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स होते हैं उनको ओरल, इनहेल्ड और इंट्रावीनस पारेंटरल रूट से देते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपने किस चीज़ को ट्रीट करना है। जो ओरल रूट से देते हैं, जिनको सिस्टमिक रूट से देते हैं, तो वो उसके अंदर एग्जांपल आती है प्रेडनिसोन की, और ये क्रॉनिक रिफ्रैक्टरी एस्थमा को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल होता है कि ऐसा अस्थमा जो किसी और बीटा टू मेडिसिन से ठीक नहीं हो पा रहा, ठीक है, बीटा टू एगोनिस्ट से, एम थ्री एंटागोनिस्ट से ठीक नहीं हो पा रहा, बाकी थेरेपी से रेजिस्टेंट है, तो उसके लिए हम प्रेडनिसोन यूज़ करते हैं। इनहेल्ड एरोसोल्स होते हैं जिसमें इंपॉर्टेंट बैक्लोमेथासोन, ब्यूडेसोनाइड है, डेक्सामेथासोन है, फ्लूनिसोलाइड है, फ्लूटाकिसोन है और मोमिटासोन है। ये इस्तेमाल होते हैं mild to moderate to severe asthma, इनकी प्रोफाइलेक्सिस और ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल होते हैं। और तीसरा है इंट्रावीनस पारेंटरल रूट से, तो वो होता है प्रेडनिसोलोन और हाइड्रोकोर्टिसोन। ये इस्तेमाल होता है स्टेटस एस्थमेटिकस, जो सबसे ज़्यादा सीवियर एस्थमा का अटैक होता है उसको बोलते हैं स्टेटस एस्थमेटिकस। अब हम देख लेते हैं कि जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स होते हैं इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, किस तरह से ये एंटी एस्थमेटिक ड्रग्स प्रूव होते हैं। तो पहला ये करते हैं फॉस्फोलाइपेज ए टू एंजाइम को ब्लॉक कर देते हैं। फॉस्फोलाइपेज ए टू एंजाइम ये वो है जो एराकिडोनिक एसिड को रिलीज़ करवाता है। फिर इसने साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे वाले एंजाइम को भी ब्लॉक कर देना है जो कि इंड्यूसिबल फॉर्म होती है, जिसको बोलते हैं साइक्लोऑक्सीजनेज टाइप टू। इसके बाद और इसके क्या क्या एक्शन है कि अगर हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड को बीटा टू के साथ यूज़ करते हैं तो उनकी रिस्पॉन्सिवनेस ज़्यादा हो जाती है, स्पेसिफिकली जो लॉन्गर एक्टिंग होते हैं सालमेटेरोल, फॉर्मेटेरोल, इंडाकेटेरोल, विलेंटेरोल। इसके साथ ये मीडिएटर की रिलीज़ को भी ब्लॉक कर देते हैं, अर्ली और लेट फेज दोनों को ब्लॉक कर देते हैं। कौन से मीडिएटर? हिस्टामिन, ल्यूकोट्राइन्स वगैरह जो कि रिलीज़ होते हैं मास्ट सेल से। चौथी चीज़, चूँकि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है, लाइसोसोम की मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज कर देती है, वेजोडाइलेशन को मिनिमाइज कर देती है, तो ये इन्फ्लेमेशन को भी ब्लॉक कर देते हैं। जब इन्फ्लेमेशन को कम कर देंगे तो ये ब्रोंकियल हाइपर रिएक्टिविटी को भी कम कर देंगे, जिसकी वजह से ब्रोंकाई का जितना रिस्पॉन्स आना चाहिए था एंटीजन के अगेंस्ट वो उतना ही आएगा। अगर ज़्यादा रिस्पॉन्स आ गया तो कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाती है, ठीक हो गया, तो ब्रोंकियल हाइपर रिएक्टिविटी को ब्लॉक कर देते हैं। अब इसकी टॉक्सिटी क्या होती है कि मेनली जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड या ग्लूकोकॉर्टिकॉइड की टॉक्सिटी होती है वो हमने एंडोक्राइनोलॉजी के अंदर पढ़नी होती है, लेकिन इसकी टॉक्सिटी के अंदर एड्रीनल सप्रेशन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि ग्लूकोकॉर्टिकॉइड क्या करते हैं, ये नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म से अपनी सिक्रेशन को ब्लॉक कर देते हैं। तो जो एक्सोजीनस होते हैं वो एंडोजीनस के सिक्रेशन को ब्लॉक कर देते हैं। दूसरा कैंडिडियासिस हो सकता है, ठीक है। कैंडिडियासिस होता क्या है? कैंडिडियासिस का मैकेनिज्म मैं आपको बताता हूँ।
जब हम इनको इनहेल्ड फॉर्म में देते हैं ना, तो ये जो ड्रग के ड्रॉपलेट्स होती है फेरिंग्स के अंदर जमा होना शुरू हो जाती है, इनकी डेपोजिशन हो जाती है, तो वहाँ पर ओरोफेरेंजियल फ्लोरा में थोड़ी बहुत चेंज आ जाती है और इसी चेंज की वजह से कैंडिडियासिस हो जाता है। तो कैंडिडियासिस को मिनिमाइज़ करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हम क्लोट्रीमाजोल यूज़ करते हैं, जो कि एजोल वैरायटी से बिलोंग करती है। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि रेगुलर यूज़ करने की वजह से थोड़ा बहुत बच्चों के अंदर छोटा सा शॉर्ट स्टेचर, ग्रोथ रिटार्डेशन हो जाती है, लेकिन वो रिलेटिवली माइल्ड होती है और ख़त्म करने पर हम अगर थेरापी को ख़त्म कर दें तो वो वापस रिटर्न कर सकते हैं। और एड्रीनल सप्रेशन को मिनिमाइज़ करना है तो उसके लिए भी आप अल्टरनेट अल्टरनेट थेरापी से आप काम कर सकते हो। तो ये तो हमने पढ़ लिया कॉर्टिकोस्टेरॉइड और आपको सही तरह समझ भी आ गया होगा। अब इसके बाद हम देख लेते हैं मास्ट सेल स्टेबलाइजर। तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पर आना पड़ेगा। ओके, उम्मीद है कि आपको नज़र आ रहा होगा। तो जो मास्ट सेल स्टेबलाइजर्स है इसके अंदर आती है क्रोमाइलिन आती है और निडोक्रोमिल आती है। मैंने यहाँ पे नाम ही नहीं लिखा हुआ है, क्रोमाइलिन का लिखा हुआ है, दूसरा निडोक्रोमिल आती है। क्रोमाइलिन का दूसरा नाम है डाइसोडियम क्रोमोग्लाइकेट, ठीक हो गया, इस फॉर्म में देते हैं। ये मास्ट सेल स्टेबलाइजर नाम से लग रहा है कि इन्होंने मास्ट सेल की मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज कर देना है और वहाँ से मीडिएटर को रिलीज़ नहीं होने देना। आपको पता है कि मास्ट सेल के अंदर हिस्टामिन होता है जो अर्ली फेज रिस्पॉन्स करवाता है, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन कराता है। इसके अंदर ल्यूकोट्राइन्स भी होते हैं जिन्होंने लेट फेज़ के अंदर पार्टिसिपेट करना है, जिसके अंदर इन्फ्लेमेशन आ जाती है, ब्रोंकियल हाइपर एक्टिविटी आ जाती है। तो अगर हम नीडोक्रोमिल यूज़ करेंगे तो फिर अर्ली और लेट फेज़ दोनों के दोनों स्टॉप हो जाएगी। क्रोमाइलिन का और नीडोक्रोमिल का पहला यूज़ तो हो गया अस्थमा की प्रोफाइलेक्सिस के लिए। इसके अलावा और क्या यूज़ होता है, क्रोमाइलिन के नेज़ल और आई ड्रॉप इस्तेमाल होती है जो कि हे फीवर को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल होती है। Hay fever once again type one immediate hyper sensitivity reaction है। हे फीवर के अंदर रिनाइटिस और कंजक्टिवाइटिस आ जाता है, तो रिनाइटिस के लिए नेज़ल ड्रॉप्स और कंजक्टिवाइटिस के लिए आई ड्रॉप्स। जबकि ओरल फॉर्म जो ओरल इसकी होती है फॉर्म होती है, ड्रग होती है क्रोमाइलिन की, तो वो फूड एलर्जी को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल होती है। अब हम टॉक्सिटी को देख लेते हैं। तो जो क्रोमाइलिन की टॉक्सिटी होती है, नीडोक्रोमिल की होती है, वो होती है कफ और इरिटेशन, और इसको मिनिमाइज़ करने के लिए इरिटेशन किसकी होती है, एयरवेज की होती है। तो कफ और इरिटेशन ऑफ एयरवे को मिनिमाइज़ करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, बीटा टू एगोनिस्ट यूज़ कर लेते हैं, short acting beta two agonist ATM वगैरह। ठीक हो गया। तो यहाँ तक तो हमने पूरी की पूरी respiratory pharmacology को कवर कर लिया है। स्ट्रिक्टली स्पीकिंग respiratory pharmacology के अंदर एंटी ट्यूबरकुलोटिक ड्रग्स भी आती है, तो उसकी वीडियो पहले से हम अपलोड कर चुकी है कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स की फार्माकोलॉजी वाली प्लेलिस्ट के अंदर होगी, तो आप उसको वहाँ से ढूंढ लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और इस तरह बोर्ड पर पढ़ाना ज़्यादा, या पढ़ाना नहीं बल्कि डिस्कस कराना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो आपने वीडियो को लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब करना है अगर नहीं किया, और अगर सब्सक्राइब किया हुआ है तो वीडियो को शेयर करना ताकि ज़्यादा सब्सक्राइबर आ जाए। Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।